Welcome back my channel care home with Tina. नमस्ते फ्रेंड्स, आज फिर से हम आए हैं एक ऐसे ऐतिहासिक शहर, आप बोल सकते हैं जो चार हज़ार साल पुराना है, जिसने रामायण महाभारत के काल को देखा है और ये कभी विध्वंस नहीं हुआ है। जी हाँ, काशी मदुराई के बाद एक यह शहर वडनगर ऐसा है जो कभी भी विध्वंस नहीं हुआ है और ये अलग अलग समय पे अलग अलग नामों से जाना जाता था। और ये है वहाँ का फेमस कीर्ति तोरण, जिसे बारहवीं सदी में बनाया गया था। किसी युद्ध में विजय की खुशी में इसे बनाया गया था। वडनगर कीर्ति तोरण के लिए तो प्रसिद्ध है ही, साथ में यहाँ माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का जन्म स्थल है और यहीं पर उन्होंने पढ़ाई की थी और यहीं के रेलवे स्टेशन पर वो चाय बेचा करते थे। और साथ में ही मैं वो तालाब भी बताऊंगी जहाँ से उन्होंने मगर को पकड़ा था। जी हाँ, बासु में ही इस कीर्ति तोरण के शर्मिष्ठा तालाब आया हुआ है। सचमुच में वडनगर एक आपको ऐतिहासिक रोमांच से आपको भर दे ऐसी नगरी है। गांव के लोग इस कीर्ति तोरण को चोरा भी कहते हैं और कहते हैं कि यहाँ पर प्रसिद्ध कवि नरसिंह मेहता के पुत्र शामर शाह की शादी हुई थी और इस तरह से भी इसका बहुत महत्व है। और इसके पास में ही शर्मिष्ठा तालाब और अर्जुन बारी आए हुए हैं। तो कैसा लग रहा है ये आप मुझे ज़रूर से कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि इस ऐतिहासिक नगरी की मुलाकात आपको कैसी लग रही है। इसके पास में ही आया हुआ है शर्मिष्ठा तालाब और इस शर्मिष्ठा तालाब से पूरे वडनगर को पानी मिलता है और इसको अब एक पर्यटक स्थल की तरह भी विकसाया गया है। यहाँ पर नौका विहार होती है और आप देख सकते हैं कि ये पूरा सिटी इस तालाब के आजू बाजू विकसित है और इसके पास में ही आप अर्जुन बारी है, यहाँ पर पीछे पार्किंग है और इस तरह से आपको बोटिंग करना है तो जाने का उस तरफ रास्ता है। और सामने आप जो देख रहे हैं वो टावर है। जी हाँ, तो यहाँ पर जो है सामने टावर में म्यूज़ियम भी है, लेकिन हम थोड़े लेट पहुँचे थे, साढ़े छः बज गए थे, छः बजे म्यूज़ियम बंद हो जाता है तो हम म्यूज़ियम की मुलाकात नहीं ले पाए थे। वडनगर में बौद्ध भिक्षुक की और भिक्षुका की दोनों की ही बहुत सारे जो है बने हुए मठ मिले हैं और ये बहुत ही ऐतिहासिक स्थल है और इसके आसपास साठ से पैंसठ जितने आप देख सकते हैं कि जलाशय आए हुए हैं, जिसके कारण कभी भी यहाँ पर पानी की कमी नहीं हुई, उपजाऊ ज़मीन है और इसी के कारण यह स्थल जो है वो कभी भी विध्वंस नहीं हुआ है और ये एक बहुत बड़ी बात है। और अब हम चलते हैं इस तालाब के बिल्कुल सामने आए हुए थीम पार्क में। इस थीम पार्क की विशेषता ये है कि यहाँ पर दस राग की अलग-अलग तरह के राग को आप हेडफोन लगाकर सुन सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, उस कला में भाव विभोर हो सकते हैं।
इस पार्क को बहुत ही बारीकी से, बहुत ही शास्त्रीय संगीत के सभी रागों को ध्यान रखकर बनाया गया है। ऐसा पार्क शायद ही भारत में कोई दूसरा हो। और इसके ऊपर से आप शर्मिष्ठा तालाब को बहुत अच्छी तरह से देख सकते हैं। यह वही तालाब है जिसमें हमारे प्रधानमंत्री श्री ने मगर को पकड़ा था और ताना रीरी दोनों बहनों ने यहाँ पर मल्हार राग को गाया था। अकबर के कहने से तानसेन ने दीपक राग तो गाया, पर उनके शरीर में ऐसे जलन और गर्मी होने लगी और जो मल्हार राग गाकर ही दूर की जा सकती थी। और मल्हार राग में तानसेन पारंगत नहीं थे, वो ऐसे पारंगत व्यक्ति की शोध में घूमते घूमते जब शर्मिष्ठा तालाब के किनारे आए तो यहाँ उन्हें दो बहनें मिली, ताना रीरी, और उन्हें ये मल्हार राग में वो पारंगत थी। और क्यों न हो, क्योंकि वह नरसिंह मेहता की परपोती थी। और उन्होंने जब ये मल्हार राग गाया तो तानसेन की सारी गर्मी दूर हो गई और बारिश आई। और ये दोनों बहनों को मिलने की जब अकबर ने जीत की तो उन दोनों बहनों को कुछ ठीक न लगा और उन दोनों बहनों ने कुछ अजुकता लगने के कारण समाधि ले ली। और उन्हीं की याद में यहाँ पर बहुत अच्छे से पार्क को बनाया गया है और साथ में ही एक बहुत अच्छे से यहाँ पर अलग-अलग तरह के सांस्कृतिक प्रोग्राम किए जाते हैं और यहाँ बड़े-बड़े कवि गायक यहाँ आते हैं और अपने प्रोग्राम करते हैं और इन दोनों बहनों को श्रद्धांजलि देते हैं। बीच में तानसेन है और दोनों बाजू दोनों बहनों ताना और रीरी की मूर्तियाँ रखी गई है।
रे ग म प ध नी सा सा नी ध प म ग रे सा।
क्या नाम है तेरा बेटा?
भैरव।
और आपका दादी?
दामिनी।
तो आप दोनों ही पोता और दादी दोनों सीख रहे हैं और सारे गामा, और यहाँ गाने का इतना बड़ा स्टेज मिला है क्या को? है ना, अच्छा लगा ना।
अच्छा लग रहा हाँ।
इस ऐतिहासिक नगर की याद भरी यादों को लेकर मैं चली अपने घर। मिलते हैं कुछ ऐसे नए इंटरेस्टिंग वीडियो में। Take care.